तो हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो अभी यहाँ पे देख सकते हो हमारे पास KMO tool है, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो। तो ये जो है सॉफ्टवेयर गुरु के तरफ से आया हुआ है। तो अभी इसमें आपको दो चीज़ आपको यूज़ करना पड़ेगा। सबसे पहले MTK driver and lib USB, ठीक है, ये इन दोनों को MTK के लिए यूज़ करना होगा। जैसे कि आपको सभी को पता होगा, आप FRP unlocking करते हो या फैक्ट्री या डाटा रीसेट करना चाहते हो तो इस टूल के अंदर आपको काफ़ी सारे मतलब एडवांस आपको मोबाइल के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। इसमें कुछ नहीं करना आपको, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप देख सकते हो। इसको इंस्टॉल करना है आपने नेट डाटा जो है अपना उसको ऑफ करके, आपको इसको ऑफ करके आपको क्या करना है, एंटीवायरस ऑफ करके और इसको क्या करना है, इंस्टॉल कर लेना है अपने पीसी के अंदर। इसके इंस्टॉल करने के बाद आपको कुछ नहीं करना, थोड़ा सा वेट करना है आपको, ये इंस्टॉल हो जाने देते हैं। उसके बाद से मैं आपको बताऊंगा। इसमें बहुत सारे आपको इसमें मॉडल देखने को मिल जाते हैं, काफ़ी बढ़िया बढ़िया एडवांस आपको मॉडल देखने को मिल जाते हैं। 2020-21 का भी मॉडल इसमें आपको मिलेगा, Qualcomm MTK CPU का भी मॉडल मिल जाएगा और आपको इसके वीवो का, ओप्पो का, MI का काफ़ी सारे इसमें सपोर्ट आपको देखने को मिल जाते हैं। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना, जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो चलो आपको दिखाते हैं इसके अंदर क्या क्या आपको इसके अंदर फीचर्स मिलते हैं और कौन कौन से मॉडल आपको इसको अनलॉक कर सकते हो। तो भाई आप वीडियो पूरा फुल देखा करो, ठीक है। उसके बाद से कमेंट करते हो फेक वीडियो ये है वो है, तो ऐसा कुछ नहीं है, मैं फेक वीडियो डालता ही नहीं हूँ अपने चैनल पे। तो फाइनली यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो है टूल यहाँ पे इंस्टॉल्ड हो चुका है। यहाँ पे क्वालकॉम रिपेयर टूल और MTK का दोनों का यहाँ पे सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है। अब इसके क्वालकॉम में अंदर जाते हैं तो यहाँ पे ब्रांड दिया हुआ है। तो यहाँ पे ओप्पो का यहाँ पे काफ़ी सारे मॉडल आपको इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं। A33F, A37, F1, यहाँ पे बहुत सारे आप यहाँ पे मॉडल देख सकते हो। काफ़ी सारे मॉडल यहाँ पे दिए हुए हैं। R9 plus, R9M, यहाँ पे बहुत सारे मॉडल दिए हुए हैं। तो आप वन क्लिक में इसमें फॉर्मेट डाटा कर सकते हो, वाइप डाटा FRP unlock कर सकते हो, वाईफाई फिक्स कर सकते हो, MI account bypass भी कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे वीवो का बात करें तो वीवो में जो भी क्वालकॉम CPU है उसके अंदर आपको बहुत सारे सपोर्ट इसमें आपको देखने को मिल जाते हैं। इसमें जितने भी सारे मॉडल हैं सभी वर्किंग हैं, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा। यहाँ पे Xiaomi के अंदर जाते हैं तो Xiaomi के अंदर आप देख सकते हो इसमें Xiaomi में बहुत सारे मॉडल दिए हुए हैं। Mi 3, Note 2, बहुत सारे इसमें अंडर मतलब मॉडल, ये Redmi 8A, 9 Power, K20 Pro, Note 9 Pro, Note 6, बहुत सारे इसमें आपको Redmi Note 5A, Note 4, इसमें बहुत सारे आप यहाँ पे मॉडल देख सकते हो। तो इसमें Qualcomm का यही है बस। और इसमें बात करें तो यहाँ पे अभी MTK में चलते हैं तो MTK का CPU जो है आपको Asus का इसमें बहुत सारे आपको मॉडल देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहले आपको लिब USB driver install करना होगा, आपको पता है, और उसके बाद से MTK driver. तो इन सभी का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से बिल्कुल आप डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे Zenfone Asus के काफ़ी सारे मॉडल दिए हुए हैं। यहाँ पे मोटोरोला, नोकिया, ओप्पो का इसमें जो भी है MTK का CPU उसमें काफ़ी सारे मॉडल दिए हुए हैं, A12, A15 यहाँ पे देख सकते हो। तो बहुत सारे इसमें मॉडल आपको देखने को मिल जाते हैं, F11, F9, बहुत सारे इसमें आपको मिल जाते हैं, Reno 3 Pro, बहुत सारे लेटेस्ट मॉडल यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। MTK के CPU में काफ़ी सारे सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। अब यहाँ पर Realme का जो MTK का सपोर्ट है, यहाँ पे Realme 7 का भी यहाँ पे दिया C11, 12, 15, C2, यहाँ पे बहुत सारे Narzo 20 Pro, Realme 3, RMX, यहाँ पे बहुत सारे इसमें Realme भी MTK के सपोर्ट यहाँ पे अच्छा है। और टेक्नो की बात करें तो टेक्नो में भी आपको 2-3 आपको मिल जाते हैं, टेक्नो स्पार्क गो 6, ठीक है। और वीवो में आपको यहाँ पे बात करें तो वीवो में बहुत सारे इसमें मॉडल देखने को मिलते हैं, MTK Y8391, Y12, 12S, 15, 17, यहाँ पे काफ़ी सारे मॉडल हैं। और बीको की बात करें तो बीको में भी काफ़ी सारे इसमें मॉडल मिलते हैं, आप देख सकते हो। और यहाँ पे अभी देख सकते हो Xiaomi की MTK का जो भी सपोर्ट है यहाँ पे देखने को मिल जाता है, 6A, 6A, यहाँ पे सभी का आप फॉर्मेट डाटा अनलॉक रीसेट कर सकते हो, FRP bypass, MI account bypass कर सकते हो, वाईफाई फिक्स कर सकते हो सभी का, ठीक है। तो ये काफ़ी सारे सपोर्ट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। तो इसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से बिल्कुल आप डाउनलोड कर लेना, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। इन सभी तीनों का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आपको जैसे कि पता है कैसे आपको इंस्टॉल करना है, ठीक है। तो वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना और हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो चलिए मिलते हैं ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।